हेलो फ्रेंड्स इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आप फ्रीफायर का डायमड़ बाइड कर सकते हो एक नई वेबसाइट आई है कोडा शॉप जहार से आप बाइड कर सकते हो डायमड़ बहुत ही ऊजी तरीके से बस कुछ स्टेप्स फॉलो करते हैं और आप डायम करतना हो कोई परसाइन नहों बाई करते समय तो बाई करने से पहले आप देख लो मेरे पास 282 डामेंड्स है और बाई करने के बाद कितने डामेंड्स हो जाएंगे तो बाई करने के लिए पहले आपको अपने प्रोफाइल सेक्षिन में जाना होगा प्रोफाइल में जाकर ज और उसके बाद आप लोगो जाना है एक वेबसाइट पे कोडा शॉप कोडा शॉप लिखेंगे कोई भी ब्राउजर खोली और वहाँ पर जाके कोडा शॉप लिखें ने तो अगर आपको इतना नहीं करना है तो आप डिक्स्रिप्शन में लिंक दिया वाए वहाँ से क्लिक क करोगे तो आप लोगो कोडा शॉप अगर लिखते हो तो उसके बाद देखो पहला में यह आ जाएगा कोडा शॉप का वेबसाइट तो उसमें देखी चार गेम्स है फ्रीफायर मोबाइल लेजेंड्स रूल्स ऑफ सर्वाइवल विंस ऑफ ग्लोरी यह चार गेम्स है लेक तो फ्रेंड्स को किफ्ट करना तो उनका इडिया महाँ पर डाल दो उसके बाद वहाँ सेकंड्ड ऑप्ष्ण आता है सेलेक्ट री चार्ज तो वहाँ पर देखे 25 डाइमेंड्स है पचार दायमेंड तो आपको जो भी स्टाइमेंड जितना भी चाहिए डायमेंड आप व बीटियम से पे करते हैं तो देखिए यहाँ पर आएगा प्रेटियम तो प्रेसola के मात प्रेस उसलिंद्वित टुर्ञाटी ऊपर ऌप्रीच आपको एक OTP आएगा उसको आपको डालना तो से आपका गेम लॉग जो पेटिया में उस लॉग इन हो जाएगा इस वेबसाइट पर आपको बोल रहा है पे सिक्यॉर्ली तो पेकर जैसी बटन पर दबाऊगे तो आपका 40 पर कट जाएगा और आपके गेम के अंदर डायमंड आ जाएगे तो जैसे आप लोग नहीं देखे होगा तो मेरे प्रिवेस मुझा कर देख लो मेरे पास 282 डायमंड्स था 282 डायमंड्स था अब देखना मैं यह एड कर लिया हूं तो थैंक्यू लिखकर आ गया है तो कंटीनू तू बंचन दबाते हैं तो वहाँ पर आपका यह refresh हुआ 332 डायमंड्स हो गया तो यह टापप successful हुआ है तो अब देख सकता हुज तो आप देख सकते हो इंदThis अब पहले जाकर देख लोगे तो आपका 2 22 डायमंड्स दिखाएगा 282 प्लस 50 332 तो diamond stop up हो गया है तो बहुत ही easy तरीका था बस आपको अपना UID ये friends का UID डालना है और payment कर देना है एक बार आपने login रेजिस्टर कर दिया बस पेटियम आपको login हो गया जब चाहे तब buy कर लो तो इस वीडियो में यही बताना था आप लोग ट्राइ करो अच्छी website है save website है और कुछ दिनों में एक new update भी आने वाला है payment method में कि आपको आपका जो sim यूज़ करते हैं वो sim से भी आप रिचार्ज कर सकते हो diamond top up कर सकते हो